मेष राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस खास और महत्वपूर्ण ज्योतिषीय वीडियो में। आज हम बात करने जा रहे हैं उस देवी के बारे में जो बिना मांगे ही तुम्हें सब कुछ देने के लिए तैयार है। यह कोई मजाक नहीं है, यह एक ऐसा सच है जिसे अगर तुमने समझने में देरी की तो जीवन भर पछताना पड़ेगा। यह देवी अपने भक्तों पर इतनी कृपालु हैं कि सिर्फ उसकी सच्ची भक्ति से तुम अपने जीवन में धन, दौलत और ऐश्वर्य की वर्षा को महसूस करोगे। दोस्तों, कल से आप सभी का जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है और यह घटना होने से अब दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है, क्योंकि जब आप सभी के जीवन में देवी आएगी तो सारे दुश्मन आपके पैरों पर गिर जाएंगे और दुश्मन हाथ जोड़कर आपकी सामने आएंगे। जी हां दोस्तों, अब घबराना नहीं है। यह देवी के आशीर्वाद से कल से आपके छह इच्छाएं पूरी होने वाली। यह अच्छी इच्छाएं आपको मालामाल कर देगा, आपका जीवन सब मर जाएगा। लेकिन दोस्तों, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए भगवान का दिया हुआ वरदान से काम नहीं है। इसे अंत तक ध्यान से यदि आप देख लेंगे तो मेरा फुल गारंटी है आपका जीवन बदल जाएगा। और हम आप सभी के लिए कभी ऐसा वीडियो नहीं बनाते हैं जिससे आपका नुकसान हो। अगर यकीन नहीं हो तो आज से लेकर अगले पांच दिन तक आप हमारे वीडियो को लगातार देखिए और जो बात बताते हैं उसे समझिए। यदि आपको लाभ नहीं होता है तो हमारा वीडियो देखना आप छोड़ दीजिए। यह बात हम जो आपको कह रहे हैं यहां कोई मामूली बात नहीं है, हम बहुत ही बड़ी गंभीर बात कह रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आपको वीडियो को पूरा देखना है और जो बात कहते हैं उसे समझना है और अपने जीवन में उपयोग करना है, और फिर आपका जीवन कैसे बदल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। जी हां दोस्तों, और आपसे एक और विशेष निवेदन करना चाहते हैं। हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं और उसके बदले में आपसे कुछ नहीं चाहते। बस इसके बदले में आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमें सेवा करने का मौका दें। हम इतना आपसे विषय निवेदन करते हैं दोनों हाथ जोड़कर, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों चलिए अब देवी के बारे में जानते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यह देवी कौन है। देखिए दोस्तों, यह कोई और नहीं बल्कि महालक्ष्मी स्वयं है। महालक्ष्मी देवी को धन की अधिष्ठात्री देवी माना जाता है और उनके आशीर्वाद से व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। महालक्ष्मी जी जब प्रसन्न होती हैं तो बिना मांगे ही वो तुम्हें सब कुछ देने के लिए उदार हो जाती हैं। लेकिन इसके पीछे एक गहरा रहस्य छिपा है। देवी लक्ष्मी कभी भी किसी ऐसे व्यक्ति के पास नहीं जाती जो आलसी है या जो अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ता है। वह वहीं बसती हैं जहां पर मेहनत, ईमानदारी और सच्ची भक्ति होती है। अब बात करते हैं इस बात की कि महालक्ष्मी जी तुम्हारे जीवन में कैसे कैसे पैसे, धन और दौलत की बारिश करेंगी। देखिए दोस्तों, जब महालक्ष्मी प्रसन्न होती हैं तो उनके आशीर्वाद से ऐसा प्रतीत होता है जैसे तुम्हारे चारों ओर अवसर ही अवसर खड़े हैं।
सबसे पहले आपको ऐसे लोगों से अचानक मदद मिलेगी जिनसे आप कभी उम्मीद भी नहीं कर सकते। यह व्यक्ति रूप बदल कर तुम्हारे पास आएंगे, तुम्हें पैसा देंगे और हो सकता है कि वो तुम्हारे किसी पुराने दोस्त, रिश्तेदार या किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में हो जिसे तुमने पहले कभी तवज्जो नहीं दी हो। अब आप सोच रहे होंगे कि कहां से रुपया आएगा। देखिए दोस्तों, जब महालक्ष्मी की कृपा होती है तो धन के आने के कई स्रोत खुल जाते हैं। हो सकता है तुम्हें अचानक से कोई नौकरी का ऑफर मिल जाए, कोई पुराना कर्ज चुकता हो जाए या फिर कोई अनपेक्षित व्यवसायिक सौदा मिल जाए। इस समय आपको सजग रहने की आवश्यकता है, क्योंकि देवी लक्ष्मी अपने भक्तों को सिर्फ पैसे ही नहीं बल्कि सही दिशा में सोचने और अवसरों का फायदा उठाने की शक्ति भी देती है। और अगर आपको लगे कि कोई खास स्थान आपको खींच रहा है तो ध्यान से सुनो। यह संकेत हो सकता है कि उस स्थान पर खजाना छिपा है। देवी महालक्ष्मी जब प्रसन्न होती हैं तो वह अपने भक्तों को संकेतों के माध्यम से बताती हैं कि कहां पर धन छिपा है। अगर आपको बार-बार किसी जगह पर खुदाई करने का आभास हो रहा है या कोई सपना आ रहा है तो हो सकता है वह स्थान आपके लिए अपार संपत्ति का स्रोत हो। इसलिए दोस्तों, आज ही अपने जीवन में महालक्ष्मी की भक्ति को और मजबूत करो। नियमित रूप से उनकी पूजा करो, उनके मंत्रों का जाप करो और विश्वास रखो कि देवी लक्ष्मी तुम्हारी प्रार्थनाओं को जरूर सुनेंगी। ध्यान रहे कि देवी लक्ष्मी हमेशा साफ सुथरी और शुभ जगहों पर वास करती हैं, इसलिए अपने घर और आसपास की सफाई का भी ख्याल रखो। अब मेरे प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको लाभदायक लग रहा है तो कृपया इसे लाइक करें। इससे देवी लक्ष्मी की कृपा और बढ़ेगी और आप पर उनकी विशेष दृष्टि रहेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में इसी तरह की अद्भुत जानकारियां और देवी देवताओं की कृपा की बातें लगातार मिलती रहें तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और हां, कमेंट में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखें, क्योंकि यह आपकी आस्था को और मजबूत करेगा और माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। आपको बता दें कि देवी लक्ष्मी की कृपा सिर्फ धन और दौलत तक सीमित नहीं है, वह आपके जीवन के हर पहलू को धन्य कर सकती है। चाहे वो आपका परिवार हो, नौकरी हो, व्यवसाय हो या फिर आपका व्यक्तिगत जीवन, देवी लक्ष्मी की आशीर्वाद से सब कुछ सफल हो जाता है। जब वह प्रसन्न होती हैं तो सुख समृद्धि अपने आप आपके जीवन में आने लगती है। तो दोस्तों, देवी लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज ही कुछ शुभ काम करें, जैसे गरीबों की मदद करना, साफ सफाई का ध्यान रखना और अपने घर में मां लक्ष्मी का पूजन करना।
इससे देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी और बिना मांगे ही आपके जीवन में पैसों की बारिश होगी। देखिए दोस्तों, जब देवी लक्ष्मी की कृपा होती है तो जीवन में न केवल धन दौलत की वर्षा होती है, बल्कि आपकी जीवन की सबसे बड़ी इच्छाएं भी पूरी होने लगती हैं। देवी लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके जीवन की छह प्रमुख इच्छाएं जल्द ही पूरी होने वाली हैं और आप देखेंगे कि कैसे सब कुछ आपके पक्ष में बदल जाएगा। सबसे पहले जो चिंता आपको सबसे अधिक सताती है, अपने परिवार की जरूरतें पूरी करना। अब वो समय आ गया है जब देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके परिवार पर छाएगा और आपको पर्याप्त धन प्राप्त होगा, जिससे आप अपने परिवार की हर जरूरत को पूरा कर सकेंगे। घर की खुशियां बढ़ेंगी, आर्थिक संकट दूर होगा और आप अपने परिवार को वो सब कुछ दे पाएंगे जो आपने हमेशा से चाहा है। इसके बाद मनपसंद नौकरी की इच्छा है जो आप काफी समय से कर रहे हैं। देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके जीवन में नए द्वार खोलने वाला है। अगर आप कहीं पर नौकरी ढूंढ रहे थे या अपनी नौकरी में स्थिरता चाहते थे, तो अब वो समय आ चुका है जब आपकी मनचाही नौकरी आपको मिलेगी। हो सकता है कि आपको कोई नया और बड़ा अवसर प्राप्त हो जो आपके सपनों से भी परे हो। देवी लक्ष्मी की कृपा से आपकी मेहनत का फल आपको मिलेगा और जिस करियर की आपने कल्पना की थी वह अब आपके सामने होगा। अब बात करते हैं एक और महत्वपूर्ण इच्छा की जो कई बार हमें जीवन में भ्रमित कर देती है, धोखा देने वाले लोगों की सच्चाई सामने आना। देवी लक्ष्मी की कृपा से आपकी आंखों से वो पर्दा हटेगा जो आपको सच्चाई से दूर रखता था। अब आप स्पष्ट रूप से देख पाएंगे कि कौन आपके सच्चे मित्र हैं और कौन आपके साथ धोखा कर रहा था। देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको इस बात की समझ देगा कि किस पर भरोसा करना है और किससे सावधान रहना है। यह समय है जब आपके जीवन में धोखेबाज लोगों की असलियत सामने आएगी और आप सही निर्णय लेने में सक्षम होंगे। साथ ही एक और महत्वपूर्ण इच्छा है जो देवी लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरी होगी। कौन दोस्त है और कौन दुश्मन, यह स्पष्ट हो जाएगा। देवी लक्ष्मी की कृपा से आपके आसपास के लोग अपनी असली पहचान दिखाएंगे। जो आपके साथ सच्चे हैं वो आपके पास रहेंगे और जो आपके खिलाफ हैं उनकी सच्चाई जल्द ही आपके सामने आ जाएगी। यह देवी लक्ष्मी का एक और अद्भुत आशीर्वाद है जिससे आप सही लोगों को अपने जीवन में स्थान देंगे और गलत लोगों से दूरी बना पाएंगे। अब दोस्तों, एक सबसे बड़ी और अंतिम इच्छा जो देवी लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरी होने वाली है, भगवान के चरणों में जगह मिलना।
देवी लक्ष्मी केवल धन और ऐश्वर्य की देवी नहीं है, बल्कि वे आपको आध्यात्मिक उन्नति का भी मार्ग दिखाती हैं। उनके आशीर्वाद से आपको भगवान के चरणों में स्थान प्राप्त होगा। आपके भीतर जो आध्यात्मिक जागरूकता है वो अब और भी प्रबल होगी। आप अपने जीवन में उस शांति और संतुलन को प्राप्त करेंगे जिसे आपने हमेशा से चाहा था। भगवान की भक्ति में लीन होना और उनके चरणों में जगह पाना सबसे बड़ा वरदान होता है, और अब वो समय आ चुका है जब यह वरदान आपको प्राप्त होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद केवल भौतिक इच्छाओं को पूरा करने तक सीमित नहीं है। वह आपके जीवन के हर पहलू को धन्य करती हैं, चाहे वह आपका परिवार हो, करियर हो, सामाजिक संबंध हो या फिर आपकी आध्यात्मिक यात्रा। आपको केवल सच्ची भक्ति और समर्पण के साथ देवी लक्ष्मी की पूजा करनी है और देखिए कैसे आपकी ये सारी इच्छाएं पूरी होती चली जाएंगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें ताकि देवी लक्ष्मी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे। और हां, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें ताकि आपको इस तरह की अद्भुत जानकारियां और देवी देवताओं के आशीर्वाद की बातें लगातार मिलती रहें। कमेंट में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखें ताकि देवी लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर भी बरसती रहे। देखिए दोस्तों, जब देवी लक्ष्मी की कृपा आपके जीवन पर बरस रही हो तब आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि उनका आशीर्वाद निरंतर बना रहे। दो ऐसी बड़ी गलतियां हैं जिन्हें आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, वरना देवी लक्ष्मी नाराज हो सकती हैं और उनके आशीर्वाद से वंचित हो सकते हैं। पहली गलती यह है कि कभी भी अहंकार न करें। जब आपके जीवन में धन और संपत्ति की वर्षा हो रही हो तब यह न सोचें कि यह सब केवल आपकी मेहनत का परिणाम है। देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद विनम्रता और समर्पण से मिलता है और अहंकार देवी लक्ष्मी को अप्रिय है। अहंकार से बचें और हमेशा अपने धन, संपत्ति और सफलता का श्रेय देवी लक्ष्मी को दें। जितना आप अपने जीवन में विनम्र बने रहेंगे उतना ही देवी लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। दूसरी गलती यह है कि कभी भी किसी की निंदा या अपमान न करें। देवी लक्ष्मी शांति और सद्भावना की प्रतीक हैं और वह ऐसे स्थान पर नहीं ठहरती जहां कलह, अपमान या नकारात्मकता हो। यदि आप किसी का अपमान करते हैं, निंदा करते हैं या दूसरों के लिए बुरा सोचते हैं तो देवी लक्ष्मी आपसे दूर चली जाती है। इसीलिए हमेशा अपने मन और वाणी को शुद्ध रखें, दूसरों के प्रति आदर भाव रखें और नकारात्मकता से दूर रहें। तो दोस्तों, ये दो गलतियां कभी ना करें, अहंकार न करें और किसी की निंदा या अपमान न करें। इन बातों का ध्यान रखकर आप देवी लक्ष्मी की कृपा को स्थायी बना सकते हैं और आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति हमेशा बनी रहेगी।
आगे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं, सुनकर आपके शरीर के रंग दे खड़े हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, यह जानकारी आपकी सबसे ज्यादा भाग्यशाली है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यह वीडियो आपके जीवन को बदलने के लिए बनाया गया। यह वीडियो पूरी तरह से ग्रह गोचर के आधार पर आधारित है और कल से आप सभी का जीवन पूरी तरह से बदलने वाला, इसलिए एक ही मौके का लाभ आपको उठना होगा। दोस्तों, आपको बता दें, इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। इस व्यक्ति ने जादू टोना करके आपका घर, परिवार, धन दौलत, रुपया पैसा सब कुछ बांध रखा है। दोस्तों, आपको बता दें, आपको बर्बाद करने के लिए इस व्यक्ति ने पिछले 12 सालों से आपके ऊपर जादू टोना कर रहा है। आपके घर परिवार के ऊपर एक तांत्रिक बाबा से मिलकर जादू टोना करवा रहा है। दोस्तों, इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। यह व्यक्ति आपका घर परिवार को कभी खुश नहीं देखना चाहता है। आपका घर परिवार को खुश देखकर यह व्यक्ति आग की तरह जलने लगता है और इसीलिए दोस्तों, इस व्यक्ति ने आपका कुल देवी देवताओं को भी बांध रखा है। इसीलिए दोस्तों, आपके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी मुसीबतें आ रही हैं, बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का आप सामना कर रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, कई बार आपके साथ ऐसा घटना हुआ है कि आप मरते मरते बचे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, अगर यह देवता आपके साथ नहीं रहता तो अभी तक आपका पूरा जीवन बर्बाद हो गया रहता। दोस्तों, जैसे कि मैं देख पा रहा हूं, आपके जीवन में जो भी छोटी बड़ी घटनाएं हो रही हैं, यह सब इसी एक व्यक्ति के कारण हो रहा है। दोस्तों, आपको बता दें, यह व्यक्ति पच पिछले कई सालों से, कई महीनों से आपके ऊपर जादू टोना कर रहे हैं। इसीलिए दोस्तों, आपके जीवन में इतना ज्यादा दुख तकलीफ देखने को मिल रहा है। इसलिए दोस्तों, आप इतना ज्यादा दुख तकलीफ झेल रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, इस इंसान ने आपका काम धंधा को भी बांध रखा है। जी हां दोस्तों, आपकी कमाई को इस इंसान ने अपने तंत्र मंत्र से बांध रखा है। इसलिए दोस्तों, आप अपने जीवन में सफलता हासिल नहीं कर पा रहे हैं। जबकि दोस्तों, आप मेहनत करने में कोई भी कमी नहीं छोड़ रहे हैं। आप जी जान लगाकर मेहनत करते हैं, उसके बावजूद भी आपको उचित परिणाम नहीं मिल पाता है। आप जितना मेहनत करते हैं उस हिसाब से आपको धन की प्राप्ति नहीं हो रहा है। दोस्तों, कुछ काम आपका ऐसा है जो पिछले कई दिनों से अधूरा पड़ा हुआ है। उस काम को आप पूरा करने के लिए कई बार कोशिश किए हैं, उसके बावजूद आपका वह काम सफल नहीं हो पाया है और आपका काम अधूरा पड़ा हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें, आपका बहुत सारा काम बनते बनते बिगड़ जाता है और इसका कारण सिर्फ और सिर्फ यह एक व्यक्ति है।
इस व्यक्ति के कारण आपके जीवन में तमाम प्रकार की परेशानियां देखने को मिल रहा है। दोस्तों, यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा गद्दार है और इसीलिए दोस्तों, इस व्यक्ति ने पिछले कई सालों से, कई महीनों से आपके एवं आपके पूरे परिवार वार के ऊपर टोना टोटका कर रहा है, आपके पूरे परिवार के ऊपर तंत्र मंत्र कर रहा है, जिस वजह से दोस्तों आप और आपका पूरा परिवार हमेशा परेशान रहते हैं। आप लोगों के जीवन में कभी खुशियों आती ही नहीं है। आप लोगों के जीवन में हमेशा दुख और तकलीफ देखने को मिलता है। आप लोगों के जीवन में हमेशा परेशानी ही परेशानी देखने को मिलता है। एक परेशानी से छुटकारा मिल नहीं पाता है, तब तक दूसरा परेशानी दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाता है। और इसीलिए दोस्तों, आप पैसे के लिए भी बहुत अधिक तरस गए हैं। आपके पास रुपया पैसा बिल्कुल भी नहीं टिकता है। आप इधर से कमा कर लाते हैं, उधर चला जाता है। आपके पास बिल्कुल भी रुपया पैसा नहीं रुकता है। आपका हाथ हमेशा खाली ही रहता है। और यह सब सिर्फ और सिर्फ इसी एक व्यक्ति के कारण हो रहा है। और यह व्यक्ति कोई गैर नहीं, आपका अपना ही है। आप इस व्यक्ति को बहुत अच्छे तरीके से पहचानते हैं। इस व्यक्ति को आप बहुत करीब से जानते हैं, क्योंकि दोस्तों यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहता है और दिखावे कि रिश्ता आपके साथ निभाता है। आपके सामने तो बहुत मीठा मीठा बोलता है, लेकिन आपके पीठ पीछे आपका बहुत बुराई करता है। इसलिए दोस्तों, इस व्यक्ति से बच के रहना आपके लिए बहुत जरूरी है। इसलिए दोस्तों, इस व्यक्ति से जितना जल्दी हो सके रिश्ता नाता तोड़ दो। दोस्तों, आपको बता दें, अगर आप इस व्यक्ति से रिश्ता नाता तोड़ने में थोड़ा भी देरी करते हैं तो आपके ऊपर बहुत बड़ा मुसीबत का पहाड़ टूट पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, इस व्यक्ति से जितना जल्दी हो सके रिश्ता नाता तोड़ दीजिए और इस व्यक्ति से हमेशा हमेशा के लिए दूरी बना लीजिए। तो दोस्तों, आखिर यह व्यक्ति कौन है, आखिर इस व्यक्ति का क्या नाम है और क्यों यह व्यक्ति आपके जान के पीछे पड़ा है, किस कारणवश यह व्यक्ति आपका जान लेना चाहता है, किस कारण यह व्यक्ति आपका पूरा परिवार को तबाह करना चाहता है, इन सभी के बारे में मैं आपको एक एक जानकारी विस्तार से बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। दोस्तों, इस वीडियो में जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपका दिमाग हिल जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, ऐसा जानकारी आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा जो जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। दोस्तों, समय बहुत कम है और जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए दोस्तों, मेरा आपसे हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं। दोस्तों, रोजाना आपके लिए राशिफल तैयार करने में 10 से 12 घंटा मेहनत करना पड़ता है। उसके बाद आपके लिए इतने खास और महत्वपूर्ण जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेकर आते हैं, जो कि दोस्तों आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण होता है और इसके बदले आपसे कुछ नहीं चाहते हैं।
आपसे बस इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाएं। आपके लिए सदा आभारी रहूंगा। साथ ही दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वे सभी लोग नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में 5 बार जय शनिदेव महाराज, जय शनिदेव महाराज अवश्य लिखें। भगवान शनिदेव महाराज का विशेष कृपा आपके ऊपर बना रहेगा। दोस्तों, आपको बता दें, आप अपने जीवन में जो परेशानी झेल रहे हैं उनसे अब आपको छुटकारा मिलने वाला है। अब आपको घुट घुट कर जीने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिस उपाय को करके आप अपने दुश्मन से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दुश्मन से आपको हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा और आपका जीवन में खुशियों का कमल खिल जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें, आपका दुश्मन ने जो आपके ऊपर तंत्र मंत्र किया है उससे आपको एक झटके में छुटकारा मिल जाएगा। बस आपको यह एक उपाय करना होगा दोस्तों। इस उपाय को अमावस्या या रविवार की रात को करें। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके बैठें और अपने सामने काले रंग के वस्त्र के ऊपर मां काली का चित्र लगाएं। मां काली का पूजन करें और पूजन की समाप्ति होने पर एक नी नींबू पर सिंदूर से अपने दुश्मन का नाम लिखें। इसके पश्चात रुद्राक्ष की माला से क्रियम क्रिम शत्रु नाशिनी क्रिम क्रीम फट मंत्र का 11 बार जाप करें। ऐसा करने से दुश्मन से आपको छुटकारा मिलेगा। साथ ही आपका दुश्मन के साथ बहुत बुरा हाल होगा। दुश्मन के आंखों से खून की आंसू बहेगा। यह उपाय इतना कारगर है, इसलिए दोस्तों इस उपाय को एक बार जरूर करें। आपकी जीवन की सारी परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपका जीवन में एक बहुत बड़ा और भयंकर परिवर्तन होने वाला है। यह परिवर्तन आपका जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देगा। दोस्तों, मेरा भविष्यवाणी गलत समझने की भूल मत करना, क्योंकि दोस्तों खुद बागेश्वर बाबा ने आपका भविष्यवाणी की है, जो कि दोस्तों 100% सटीक है। दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा और भयंकर परिवर्तन होने वाला है। ऐसा परिवर्तन होगा कि अगले 7 जन्मों तक याद रखोगे, क्योंकि दोस्तों आपका कुंडली में 3 महासंयोग का निर्माण हो चुका है, जिसका परिणाम अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाला है। अगले 24 घंटे के अंदर आपका दैनिक जीवन में कई प्रकार की बदलाव होने वाला है। यह बदलाव कोई ऐसा वैसा बदलाव नहीं है, यह बदलाव आपका जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देंगे। दोस्तों, अब आपका जीवन पहले जैसा नहीं रहेगा। अब आपका जीवन पहले से हजार गुना बेहतर हो जाए जाएगा। दोस्तों, मुझे पता है आप अपने जीवन में बहुत परेशानी झेले हैं। दोस्तों, आप अपने जीवन में असली सुखों का आनंद आज तक नहीं ले पाए हैं। असली सुख क्या होता है इसके बारे में आपको जरा भी जानकारी नहीं है। लेकिन दोस्तों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब आपको बिल्कुल भी नहीं घबराता है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके साथ कुछ ऐसा जानकारी शेयर करने वाले हैं, कुछ ऐसा महत्वपूर्ण बातें आपके साथ शेयर करने वाले जिसे जानकर आप खुशी से झूम उठेंगे, आप खुशी से गदगद हो जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें, अब दूसरों के सामने आपको हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। अब आस पड़ोस के लोग आपसे मदद मांगने के लिए आपके पास आएंगे। इतनी बड़ी कामयाबी अब आपको मिलने वाला है। दुश्मन भी अब आपके कदमों के नीचे होंगे। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आप ऐसा ही आपके जीवन में होने वाला है। दोस्तों, आप अपने जीवन में बहुत परेशानी झेल चुके हैं। आप अपने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी समस्याओं का सामना कर चुके हैं। अब और नहीं। दुश्मन ने आपको बहुत तड़पाया है, दुश्मन ने आपको बहुत रुलाया है। लेकिन दोस्तों, अब आपका समय आ चुका है। अब आपको दुश्मन से बदला लेने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। अब दुश्मन से बदला लेने का समय आ चुका है। अब दुश्मन को खून का आंसू रुलाने का समय आ चुका है। दोस्तों, दुश्मन ने आपके ऊपर जितना अत्याचार किया है उससे हजार गुना ज्यादा अब आपका दुश्मन को दुख दर्द झेलना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अब दुश्मन के साथ ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि दोस्तों पाप का घड़ा भर चुका है और दुश्मन का हिसाब हो चुका है। भगवान शनिदेव महाराज ने दुश्मन का जिंदगी का हिसाब कर दिया है। अब दुश्मन को सजा मिलाकर रहेगा। दुश्मन को अब दुनिया का कोई भी ताकत बचा नहीं सकता है। दोस्तों, दुश्मन ने जो पाप किया है उसका सजा दुश्मन को अब मिलकर रह रहेगा और आपको अगले 24 घंटे के अंदर 5 बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है और 3 बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रहा है जो आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आपको कलयुग की वह बड़ी खुशखबरी मिलेगा जिसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। दोस्तों, आपको बता दें, जीवन में पहली बार आपको इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी कि सुनकर पूरे गांव मोहल्ले में मिठाई बंटवा पड़ेगा। दोस्तों, आपको बता दें, ढोल और नगाड़ा दोनों बजाकर नाचना पड़ेगा। इतनी बड़ी खुशखबरी अब आपको मिलने वाला है। इसलिए दोस्तों, पूरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर इस वीडियो को नजरअंदाज करेंगे तो जिंदगी भर आपको रोना पड़ेगा, जिंदगी भर आप खून का आंसू बहाएंगे, इस बात की गारंटी है। इसलिए दोस्तों, अगर आप अपना जीवन अच्छे तरीके से जीना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना आए, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें।
दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी गुप्त जानकारी बताने वाले हैं जो आपके एवं आपके पूरे परिवार के लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। इसीलिए दोस्तों, सभी गुप्त बातों को कान लगाकर ध्यान से सुनना। दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर दूध का दूध और पानी का पानी होगा। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपका दुश्मन का एक एक सच्चाई दुनिया वालों के सामने आएगा। जी हां दोस्तों, दुश्मन का काली करतूत अब दुनिया वालों के सामने आने वाला है। इसलिए दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत गंभीर जानकारी प्राप्त होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती है, जो भी बाबा भोलेनाथ के भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वह सभी इस वीडियो को लाइक करके दिए गए कमेंट बॉक्स में 5 बार हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। बाबा भोलेनाथ का आशीर्वाद आपके ऊपर हमेशा बना रहेगा। बाबा भोलेनाथ का कृपा दृष्टि आपके साथ रहेगा। दोस्तों, समय रहते हो जाइए सावधान। बागेश्वर धाम सरकार ने आपका पर्चा निकाल दिया है, जिसमें 3 बड़ी घटना होने की संभावना है। अगर समय रहते सावधान नहीं हुई तो बहुत बड़ी खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, आपको बता दें, कदम कदम पर अब आपको धोखा मिलने वाला है। कदम कदम पर आपके साथ बहुत बड़ा बड़ा घटना होने वाला है। मुसीबत अब आपके पीछे पड़ने वाला है। इसलिए दोस्तों, अगर जान प्यारी है तो समय रहते सावधान हो जाइए, समय रहते सतर्क हो जाइए। दोस्तों, आपको बता दें, अब आपके साथ जो बड़ी बड़ी घटनाएं होने वाली हैं उससे आपका जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। आपका जीवन मिट्टी में मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई घटना ना हो, अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना आए, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, इस वीडियो में आपको एक ऐसा उपाय बताए हैं जिस उपाय को करके आप अपना जीवन को सुरक्षित कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना और उपाय के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से जान ले। दोस्तों, मैं इस बात की गारंटी देता हूं, इस उपाय को करके आप अपना जीवन को तो सुरक्षित कर ही लेंगे, लेकिन इसी के साथ आप अपना जीवन में कलयुग की वह बड़ी सफलता हासिल करेंगे जिसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। जी हां दोस्तों, इतनी बड़ी और भयंकर चमत्कार आपके साथ होने वाला है दोस्तों, चाहे कुछ भी हो जाए, परंतु अपनी जेब में यह एक चीज हमेशा रखना। दोस्तों, मैं गारंटी देता हूं आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा।
दोस्तों, इसके पहले हमने कई चीजों के बारे में आपको बताया है, कई महत्वपूर्ण जानकारियां भी आपको बताया गया है। लेकिन दोस्तों, आज जो जानकारी आपको बताने वाले हैं यह आपके लिए कलयुग का सर्वश्रेष्ठ जानकारी होने वाला है। इस जानकारी को प्राप्त करके आप अपना जीवन को पूरी तरह से बदल सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, जो व्यक्ति इस चीज को अपने जेब में रखते हैं वह व्यक्ति रंग से राजा बन जाता है, वह व्यक्ति भिखारी से अमीर बन जाता है। दोस्तों, और सबसे खास बात यह है कि इस चीज को अपने साथ रखना बहुत आसान है। इस चीज को आपको खरीदने का भी जरूरत नहीं है। यह चीज आपके घर में ही पड़ा हुआ है। सिर्फ इस चीज को लाल कपड़े में बांध करके अपने साथ रख लेना है। फिर देखना चमत्कार, आपका जीवन सूरज की तरह चमकने लगेगा। दोस्तों, आखिर वह कौन सी चीज है जिसे केवल और केवल अपने जेब में रखने से हर एक काम बनने लगता है? बहुत बड़ा से बड़ा काम एक झटके में पूरा हो जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना। इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी विस्तार से देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, इस वीडियो को अकेले में देखना, किसी के सामने इस वीडियो को मत देखना, क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही गुप्त चीज है और यह उपाय भी बहुत ही गुप्त है। इस उपाय को करने से दोस्तों आपको बहुत बड़ी बड़ी सफलताएं मिलेगी, बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी मिलेगी। दोस्तों, आपको बता दें, यह एक चीज अपने जेब में रखने से आपको हर वक्त खुशखबरी मिलेगा जिसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। दोस्तों, बता दें, जो व्यक्ति यह एक चीज अपने साथ रखता है उनका हर एक क्षेत्र से कामयाबी मिलता है। जो व्यक्ति नौकरी के लिए दर दर भटक रहे हैं उन्हें नौकरी मिल जाएगा। जो व्यक्ति संतान के लिए प्लानिंग कर रहे हैं और उन्हें संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रहा है तो उन्हें संतान की प्राप्ति होगा। यह एक चीज इतना पावरफुल है, बस आपको यह एक चीज हमेशा अपने जेब में रखना होगा। तो दोस्तों, इस चीज के बारे में आपको बताने जा रहे हैं कि यह एक चीज क्या है जिसे आप अपने जेब में रखेंगे तो आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। लेकिन दोस्तों, आपको हमसे एक प्रॉमिस करना होगा। दोस्तों, आपको बता दें, इस चीज के बारे में किसी दूसरे व्यक्ति को पता नहीं चलना चाहिए। इस चीज के बारे में किसी दूसरे व्यक्ति को मत बताना क कि दोस्तों, अगर इस चीज के बारे में आप किसी दूसरे व्यक्ति को बताएंगे तो यह चीज आपके लिए किसी काम का नहीं रहेगा। इस चीज के बारे में आप जिसको बताएंगे उसे इस चीज का पूरा लाभ मिलेगा, परंतु आपको इस चीज का बिल्कुल भी लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों, इस चीज के बारे में किसी दूसरे व्यक्ति को मत बताना और इस चीज को केवल और केवल अपने तक ही सीमित रखना, क्योंकि दोस्तों यह चीज केवल और केवल आपकी जाति के राशि वालों के लिए बना है। दोस्तों, मुझे पता है आपके मन में कई प्रकार के सवाल आ रहे हैं कि आखिर इस चीज को अपने जेब में रखने से कैसे इतना बड़ा चमत्कार हो सकता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप हमें झूठ बोल रहे हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें, इस वीडियो को आप एक बार शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए।
और इस वीडियो में जिस चीज के बारे में आपको बताने वाले हैं उस चीज को अपने जेब में सिर्फ 24 घंटे तक रखना। दोस्तों, मैं गारंटी देता हूं, अगर आप सिर्फ 24 घंटे तक इस चीज को अपने जेब में रख लेंगे तो आप इस चीज को अपने जेब में हमेशा रखेंगे। पूरा जीवन आप इस चीज को अपने साथ रखेंगे। इस चीज को आप अपने से कभी दूर नहीं करेंगे, क्योंकि दोस्तों 24 घंटे के अंदर ही आपको इतना बड़ा बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा कि आप चाहकर भी इस चीज को अपने से दूर नहीं कर पाएंगे। इस बात की मैं गारंटी देता हूं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें। और बाबा भोलेनाथ के जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी लोग नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में 5 बार हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ का विशेष कृपा आपके ऊपर बना रहेगा। दोस्तों, अपने जीवन में हर कोई सफलता हासिल करना चाहता है, परंतु हर किसी को सफलता नहीं मिल पाता है। लेकिन दोस्तों, आज हम एक ऐसी चीजों के बारे में आपको बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप भी, भी सफलता हासिल कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि हर एक व्यक्ति को किसी ना किसी काम से घर से बाहर जाना ही पड़ता है। लेकिन कभी-कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि जिस काम के लिए हम घर से बाहर निकलते हैं वह काम नहीं बन पाता है, बिगड़ जाता है, जिसके वजह से हमें निराश होकर वापस घर लौटना पड़ता है। इसीलिए दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप अपने साथ रख लेते हैं और उसके बाद किसी भी कम से बाहर निकलते हैं, जैसे कि परीक्षा देने के लिए, किसी से उधार मांगने के लिए, या फिर किसी बिजनेस का डील फाइनल करने, तो आपका काम 100% बन जाता है। तो दोस्तों, वह कौन सी चीज है जिसे अगर आप अपने साथ रख लेते हैं तो आपका सभी काम बनने लग जाता है, आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा वीडियो देखना। इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप भगवान भोलेनाथ का सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ जरूर लिखें। आपका सभी बिगड़े काम बन जाएगा, तो आप जरूर लिखें। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आपके जीवन में चाहे इतना दुख क्यों है, इतना तकलीफ, इसका क्या कारण है। जबकि दोस्तों, आप अपने दैनिक जीवन में काफी ज्यादा मेहनत भी करते हैं, उसके बावजूद भी आपको सफलता की प्राप्ति क्यों नहीं हो रहा है। जबकि आपके पास पड़ोस कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बहुत कम मेहनत करते हैं, उसके बावजूद भी वे लोग आपसे आगे निकल चुके हैं और आप काफी ज्यादा मेहनत करके भी आगे नहीं निकल पा रहे हैं।
तो इसका क्या कारण है? तो दोस्तों, आपको बता दें कि पिछले पांच सालों से आपका कुंडली में शनि दोष चल रहा था, जिसके कारण आपको मंगल ग्रह का साथ नहीं मिल पा रहा था, इसीलिए आपको मेहनत के अनुसार फल की प्राप्ति नहीं हो रहा था। लेकिन अब आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपका कुंडली से मंगल दोष खत्म हो चुका है। अब आपको मंगल ग्रह का भी भरपूर साथ मिलने वाला है, इसीलिए अब आपको सभी क्षेत्रों से लाभ मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों, जब भी घर से किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए बाहर निकले तो यह एक चीज अपने साथ रख ले, आपका बिगड़ा हुआ काम भी बन जाएगा। जी हां दोस्तों दोस्तों आप जब भी घर से बाहर निकले अपने साथ पांच चावल के दाने जरूर रख लें, आपका बिगड़ा हुआ काम भी बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें साक्षात देवी मां लक्ष्मी की वास होता है। इसलिए दोस्तों, जब भी घर से बाहर निकले अपने साथ पांच चावल के दाने जरूर लेकर निकले, इससे आपको लाभ की प्राप्ति होगा। दोस्तों, आगे इस वीडियो में और भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, जो व्यक्ति नौकरी की तलाश में दर दर भटक रहे हैं, उसे देवी मां लक्ष्मी की आशीर्वाद से बहुत ही जल्द शुभ समाचार की प्राप्ति होगा। लेकिन दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर संभल जाओ, यह आखिरी चेतावनी है। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ एक बहुत बड़ा अनोखा घटना घटित होने वाला है। अब यह घटना आपके लिए शुभ रहेगा या फिर अशुभ रहेगा, आगे इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं, इसीलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आपका राशि में एक ऐसा योग का निर्माण हो रहा है जिसे जाने के बाद आप खुशी से नाचने लगोगे। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर चमत्कारिक योग का निर्माण हो रहा है और यह चमत्कारिक योग आपका जिंदगी बदलने वाला है। यूं कहें तो आपका बंद किस्मत का ताला खुलने वाला है। लेकिन दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है जो आगे इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले देवी मां लक्ष्मी के जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी जरूर लिखें। देवी मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आपका पूरे परिवार के ऊपर बनी रहेगी, तो आप जरूर लिखें। आइए दोस्तों, आप सभी को बता दें, मेरा भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों मेरा भविष्यवाणी कुंडली के आधार पर सटीक होता है और इसीलिए मेरा भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होता है। इसलिए दोस्तों वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है और खास आपका कुंडली के आधार पर इस वीडियो का निर्माण किया गया है, जो कि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको 100% सटीक की जानकारी मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं एक सुंदर अनमोल ज्ञान से।
देखिए दोस्तों, जिंदगी में जो भी हासिल करना है उसे वक्त पर हासिल करो, क्योंकि जिंदगी मौका कम और धोखा ज्यादा देती है। वक्त से लड़कर जो अपना नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी मत सोचना, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल दे। माना कि एक मिनट में जिंदगी नहीं बदलती, पर एक मिनट में सोच कर लिया हुआ फैसला पूरी जिंदगी बदल देता है। दोस्तों, यह सुंदर अनमोल विचार अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अगले 24 घंटे तक आपको कौन-कौन सी बातों का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है, और इसी के साथ हम लोग जानेंगे अगले 24 घंटे का राशिफल के बारे में। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपके घर में लक्ष्मी नहीं टिकता है और इसका एक ही कारण है, आपका घर के लोग सूरज निकलने के बाद सोकर उठते हैं। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं।